हेलो चिल्ड्रन, आज हम चैप्टर थ्री में आगे का पोर्शन लेंगे जिसमें कि है the government and law. The government frames law and they must be obeyed by all citizens. कि सरकार है वो क्या करती है, कानून बनाती है और जो भी ये कानून बनाती है उसको लागू करना सरकार का ही काम है और उसका पालन करना उस देश की जनता का काम है कि जो भी नियम कानून बनाया जाए वहाँ की जनता के द्वारा स्वीकार किया जाए, पालन किया जाए उसका। Law and order is very important for the proper functioning of the government. तो एक लॉ एंड ऑर्डर का होना ज़रूरी है ताकि प्रॉपर फंक्शन हो सके, प्रॉपर तरीके से काम हो सके सरकार का। The government has the authority to make as well as implement law. तो गवर्नमेंट के पास ये अथॉरिटी होती है कि वो कानून बनाए और उसको लागू करे। Let us take an example. तो हम इसका एग्जाम्पल देखेंगे कि एग्जाम्पल किस तरीके से है कि लॉ एंड ऑर्डर को सरकार बनाती है और लागू करती है। You must have a ticket while travelling by train. कि हमारे पास टिकट होना चाहिए जब हम ट्रेन में ट्रैवल करें। If you are caught travelling without a ticket you have to either pay a penalty और गो टू जेल। तो अगर हम बिना टिकट के मिल जाते हैं, पाए जाते हैं, पकड़े जाते हैं ट्रेन में टीटी द्वारा या किसी के भी द्वारा, आरपीएफ हो या फिर टीटी है, तो हमें उसके लिए क्या करना पड़ेगा, पेनल्टी पे करनी पड़ेगी और जेल जाना पड़ेगा। Even though the government may may work lawfully, in case citizen feel that law are not being executed properly, they have the right to raise their voice or even go to court. कि even though the government may work lawfully, ठीक है, कि सर, सरकार जो है कानूनी रूप से काम कर रही है, in case citizen feel that law are not being executed properly, कि उसका पालन सही तरीके से नहीं किया जा रहा, अगर किसी व्यक्ति को ऐसा लगता है या वहाँ के लोगों को ऐसा लगता है तो वो इसके प्रति आवाज़ उठा सकते हैं। The court can order the government to make appropriate measures. और फिर सरकार जो है, जो कोर्ट में वो लोग अपील करेंगे, फिर कोर्ट उन सरकार को ऑर्डर करेगी कि अप्रोप्रिएट तरीके से इसका समाधान निकाला जाए। तो ये होता है कि सरकार नियम बनाती है और उसे लागू भी करती है। ऑर्गन ऑफ द गवर्नमेंट, अभी जो ऑर्गन्स क्या-क्या हैं सरकार के, कित-, अंग जो हैं वो हम देखेंगे कौन-कौन से हैं। You must have realize that the organization responsible for the proper functioning of the country is known as government. कि हमने ये देखा कि सही तरीके से देश में कुछ काम चल रहा है, नियम बनाने, कानून बनाने, उनको लागू करना, वो कौन करता है, सरकार करती है। तो देश को सुचारू रूप से चलाने के लिए एक प्रॉपर सरकार का होना जरूरी है, तो उसे ही सरकार कहा जाता है।
जो देश की व्यवस्था को संभालती है। Therefore the government is an essential organ of a nation and has to perform various functions. तो इस तरीके से हमें पता चलता है कि सरकार जो है वो एक महत्वपूर्ण अंग है पूरे राष्ट्र का और उसके जो कार्य हैं बहुत सारे अलग-अलग कार्य हैं। The government frames acts and law and ensure their proper execution. कि सरकार जो है वो लॉ बनाती है और ये ध्यान रखती है कि उसका सही तरीके से सुचारू रूप से पालन किया जा रहा है कि नहीं। It sees to it that the law is suitably interpreted and implemented and also ensure the justice is done. तो सरकार ये भी ध्यान रखती है, ये भी देखती है कि वो सही तरीके से लागू किया जा रहा है कि नहीं किया जा रहा, और न्याय भी ध्यान में रखते हुए, न्याय को भी ध्यान में रखते हुए वो काम करती है कि सबको न्याय मिल रहा है या नहीं। The three arms of the government are to be legislate, to execute and impart justice. ये तीन आर्म हैं किसके? सरकार के। Legislate, execute and impart justice. The arm that frames law is known as legislature. जो फ्रेम्स करती है, कानून बनाती है, उसे लेजिस्लेचर कहा जाता है, विच कंप्राइजेस द विधानसभा। ठीक है, ये विधानसभा में बनाया जाता है। And that which executes the law is called the executive. और जो इसको लागू करते हैं, जो कानून बनाया लेजिस्लेचर ने, फिर इसको जो लागू किया गया वो किसने किया? एग्जीक्यूटिव ने किया। The arm which work toward the implementation of justice is called the judiciary. और जो न्यायपालिका को लिए काम करते हैं, न्याय को ध्यान में रख के काम करते हैं या न्याय दिलवाने के लिए काम करते हैं, उसे जुडिशियरी कहा जाता है। And it takes action against offenders. तो जो भी अपराधी होते हैं या गलत काम करते हैं उनके अगेंस्ट कोई भी एक्शन ले सकते हैं, तो उसे क्या कहा जाता है? जुडिशियरी कहा जाता है। India is a vast country made up of union of different states. तो इंडिया जो है एक बहुत बड़ी कंट्री है और ये अलग-अलग राज्यों से मिलकर बनी है। The constitution has made India into a union of states for the smooth functioning of the administration. तो जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसमें क्या किया गया है कि बनाया गया है ताकि हर एक स्टेट्स यूनियन लेवल पर या स्टेट लेवल पर अच्छे सुचारू रूप से स्मूथली वर्क करे। Thus India is a federal state. तो इसलिए इंडिया को क्या कहा जाता है? फेडरल स्टेट, क्योंकि इसका जो है मेन जो है सेंटर यूनियन लेवल पे बनता है और स्टेट लेवल पे फॉलो किया जाता है, इसलिए इसे वो फेडरल स्टेट कहा गया।
This mean that the government functions at two levels. ठीक है, इसका, इसका क्या मतलब हुआ, टू लेवल्स के बेसिस पर ये काम करती है, एक सेंट्रल लेवल पर और एक स्टेट लेवल पर। The government at the national level is called central और यूनियन गवर्नमेंट। तो जो सेंट्रल लेवल पे जो गवर्नमेंट काम करती है उसको यूनियन या सेंट्रल गवर्नमेंट कहा जाता है। It looks after the administration of the whole country, जो पूरे विश्व, सॉरी, जो पूरी कंट्री को देखती है, मतलब पूरे देश में जो सरकार काम करती है उसे सेंट्रल लेवल पे कहा जाता है। जैसे कि हमारा सेंटर कहाँ पर है, दिल्ली। तो दिल्ली से जो भी सरकार काम करती है उसे केंद्रीय सरकार कहा जाता है कि सेंट्रल लेवल पे गवर्नमेंट है। We will study more about, sorry, the government at the state level is called state government. तो जो स्टेट गवर्नमेंट है वो स्टेट लेवल पे वर्क करती है। जैसे कि गांधीनगर से हमारा सारा कुछ काम चलता है जो है गांधीनगर में है, फिर वहाँ से वहाँ की गवर्नमेंट सारा कुछ पास करती है स्टेट के अंदर, तो वो स्टेट लेवल की गवर्नमेंट हो गई। तो we will study more about the organ of the state government here. The legislative body of an Indian state may have one और टू हाउसेस। तो स्टेट लेवल पे जो गवर्नमेंट उनके हम फंक्शंस देखेंगे, ऑर्गन देखेंगे, तो उसमें है एक होते हैं लेजिस्लेटिव बॉडी। इंडियन स्टेट में दो हाउसेस होते हैं उनके। The lower house is known as legislative assembly and the upper house is known as legislative council. तो जो ये दो हाउसेस स्टेट लेवल पे वर्क करती हैं, एक लोअर हाउस को लेजिस्लेटिव असेंबली कहा जाता है और अपर हाउस को लेजिस्लेटिव काउंसिल कहा जाता है। The governor is also a part of the state government. तो जो गवर्नर है वो स्टेट गवर्नमेंट का पार्ट है। The state of Gujarat has only the lower house. तो इस गुजरात स्टेट में ओनली लोअर हाउस है, मतलब लेजिस्लेटिव असेंबली, लेजिस्लेटिव काउंसिल नहीं है। Most of the state do not have a legislative council. ठीक है, सभी स्टेट में लेजिस्लेटिव काउंसिल होना जरूरी नहीं है, पर कुछ एक आध स्टेट ऐसे हैं जिनमें लेजिस्लेटिव असेंबली भी है और काउंसिल भी है। तो गुजरात स्टेट में क्या है, लेजिस्लेटिव असेंबली है, यानी लोअर हाउस है, अपर हाउस नहीं है। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि स्टेट गवर्नमेंट है, गवर्नर, पहले तो स्टेट गवर्नमेंट जिसमें गवर्नर होंगे, गवर्नर में लेजिस्लेटिव बॉडी एंड जुडिशरी और एग्जीक्यूटिव बॉडी, ये तीन होंगे आर्म्स। फिर ये तीन में से लेजिस्लेटिव बॉडी में एक होगा लेजिस्लेटिव असेंबली, एक होगा लेजिस्लेटिव काउंसिल, जो कि गुजरात में नहीं है। फिर एग्जीक्यूटिव बॉडी में chief minister and council ministers होंगे, चीफ मिनिस्टर और काउंसिल मिनिस्टर। और जुडिशरी में high court, district court, taluka court, ये बनाया गया। तो चैप्टर स्टार्ट जब हम इसका रिटर्न वर्क करेंगे तब आप क्या करेंगे कि चैप्टर स्टार्ट करने से पहले ही फर्स्ट पेज पे ये ड्रॉ करेंगे। उसके बाद से हम सेक्शन ए बी सी डी अपना करेंगे जो करते हैं पे, पेपर पैटर्न के अकॉर्डिंग जो हमारा फॉर्मेट दिया गया है। तो ध्यान रखेंगे कि पहले इस चार्ट को हम ड्रॉ कर लेंगे फर्स्ट पेज पर, ताकि इससे आपको याद रह जाए कि लेजिस्लेटिव बॉडी में कितने आर्म्स हैं, एग्जीक्यूटिव बॉडी में कितने आर्म्स हैं और जुडिशरी में क्या है। तो हेडिंग स्टेट लेवल का हम बस इसमें देखेंगे। I hope कि चैप्टर आप लोग अच्छे से समझ गए होंगे। यहाँ पे हमारा चैप्टर कंप्लीट भी होता है और नेक्स्ट डे के वीडियो से हम स्टार्ट कर देंगे अपना रिटर्न वर्क इस चैप्टर का। और आपको पेपर पैटर्न भी दिया जाएगा, जो आप अगर फर्स्ट पेज आपने पेपर पैटर्न के लिए छोड़ रखा है तो ओके, अदरवाइज नोटबुक के लास्ट में आप उसे लिख लेंगे, लास्ट पेज पर लिखेंगे एफ ए का पेपर पैटर्न then S A का। तो अभी एफ ए का पेपर पैटर्न मैं आपको सेंड करूँगी, अपना जब रिटर्न वर्क स्टार्ट होगा तो वो लिख लीजिएगा लास्ट में। Okay, thank you.